यहाँ खुशी खुशी चल रहे अल्पाका इस जगह की मूल योजना में कहीं नहीं थे, लेकिन आज इनके बिना अब इस जगह की कल्पना करना भी मुश्किल है। इनका चरना और गोबर करना इस जगह के लिए वरदान साबित हुआ है।
Hello, George. Hello, Freddie.
पाओला डिसबेरी ने जब यह पुराना नाशपाती का फार्म खरीदा, उस समय उसकी मिट्टी बहुत खराब थी।
Hello, Betty. Come down.
मिट्टी में फिर से जान डालने के लिए उन्होंने यहाँ कुछ जानवर पालने की सोची।
Basically, the alpaca, along with the, the hens, along with the rabbits that we now also have, they are helping us heal our soil.
अल्पाका और उनके साथ साथ मुर्गियाँ और खरगोश मिलकर यहाँ हमारी मिट्टी को खूब पोषण दे रहे हैं। कई सालों से लगातार नाशपाती की खेती होने से यहाँ की मिट्टी खराब हो गई थी।
Because after all of those years of pear farming, our soil was really dead. There was very little insect life, very little animal life, very little other uh, plants were able to thrive.
उसमें कीड़े बहुत कम थे, जीव जंतु भी कम थे, पौधे भी बहुत कम उगते थे। अब हमारे ये सेलिब्रिटी जानवर मिट्टी की गुणवत्ता फिर से सुधार रहे हैं।
And now we're putting all of those nutrients back in the soil from our what we call our celebrity animals.
अल्पाका बीन्स कहलाने वाले अल्पाका के गोबर में खूब नाइट्रोजन और पोटेशियम होता है, यानी सब्जियाँ उगाने वाली जमीन के लिए आदर्श उर्वरक।
Then we've got our herbs. I've got about 20 varieties of, of herbs on the property.
हमने हर्ब उगाए हैं, करीब 20 तरह के हर्ब इस प्रॉपर्टी में लगे हैं।
Here's some, some thyme, super pungent, and then some different edible, edible flowers that we're growing.
यहाँ थाइम है, खूब गंध वाली, और यहाँ कुछ फूल उगाए हैं जिन्हें खाया जा सकता है।
अल्पाका वेलिंगटन कस्बे के इस फार्म के लैंडस्केप का हिस्सा हैं। केवल दो दशक पहले ही दक्षिण अमेरिका के मूल निवासी अल्पाका को दक्षिण अफ्रीका लाया गया था। तब कुछ दर्जन की तादाद से बढ़कर आज देश में इनकी संख्या 1500 के करीब पहुँच गई है। जैविक खेती के लिए अलग-अलग चीजें उगाना बहुत जरूरी होता है। पाओला डिसबेरी ने स्थानीय रेस्तरां के साथ डील की है। वे उन्हें अपने उगाए ताज़ा उत्पाद देती हैं और बदले में उनसे जैविक कचरा जमा करती हैं।
So we are happy to do that.
हम ऐसा करके खुश हैं। जिस कचरे को हम फेंक देते हैं उसे बचाना अच्छी बात है। लोग अपने खेतों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
On their farm, they can still use it.
खेतों की देखभाल के लिए जिम्मेदार मवीला काम्बुलू बाउद्री कचरे को कीड़ों के खाने के लिए तैयार करते हैं। वो इससे कंपोस्ट बनाते हैं।
Add more uh, if I want, I break it, but sometimes it's not necessary because I can use those eggshells also for the garden.
कभी कभी इसमें अंडे के छिलके तोड़कर डालता हूँ, लेकिन ऐसा करना ज़रूरी नहीं है। इन अंडों के छिलकों को वैसे भी बगीचे में इस्तेमाल किया जा सकता है।
Look at the way they are here, just one end.
देखिए यहाँ पर ये कितने मज़े में हैं, फल फूल रहे हैं।
They are very happy, they are breeding.
इस प्रक्रिया का नतीजा होता है एक शाक उर्वरक, जिसे वर्म टी कहते हैं। बाउद्री कहती हैं कि इस मॉडल से कहीं पर भी ऑर्गेनिक खेती की जा सकती है। अब इसकी मांग भी बढ़ी है।
I think everyone during lockdown has, has taken perhaps more interest in their health and their nutritional well-being.
मुझे लगता है कि लॉकडाउन के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपनी सेहत और पोषण पर पहले से अधिक ध्यान देने लगे हैं।
And I think now is a time we have a window of opportunity where small businesses like this are becoming more sought after.
मेरा मानना है कि अब वक्त आ गया है और यही सही मौका है। ऐसे छोटे कारोबारों की काफ़ी मांग है। जब मैंने शुरू किया था तो मेरे पास एक भी ग्राहक नहीं था और अब करीब सौ हैं।
And I see that because I started with no customers and now I have nearly 100.
अल्पाका को उनके ऊन के लिए भी पाला जाता है। दक्षिण अफ्रीका में अभी यह कारोबार छोटा है, लेकिन जैसे जैसे अल्पाका की लोकप्रियता बढ़ रही है वैसे वैसे उनके हाई क्वालिटी, बेहद मुलायम रेशमी ऊन की मांग भी बढ़ेगी।